नमस्कार, लखनऊ वेदर report में आप सभी लखनऊ उत्तर प्रदेश के दर्शकों का स्वागत है। यदि आप सिर्फ मौसम की जानकारी में रुचि रखते हैं तो हमारे लखनऊ वेदर report चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगले मौसम की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि अगले वीडियो की जानकारी आपको तुरंत मिल सके। और हाँ, कमेंट बॉक्स में अपने ज़िले का नाम जरूर लिखें ताकि हम आपके ज़िले से जुड़ी मौसम की जानकारी दे सकें। तो आइए जानते हैं लखनऊ सहित उत्तर प्रदेश के मौसम का हाल।
तो आइए देखते हैं कि 19 और 20 मार्च को भारतीय मौसम विभाग के अनुसार उत्तर प्रदेश में कैसा रहेगा मौसम का हाल और क्या है मौसम पूर्वानुमान। अगले 24 घंटे में उत्तर प्रदेश के कई जिलों में ओले गिरने की चेतावनी, बारिश की भी है संभावना। यूपी के कई जिलों में ओले के साथ बारिश की चेतावनी। लखनऊ मौसम विभाग ने उत्तर प्रदेश के कई जिलों में ओलावृष्टि और बारिश की संभावना व्यक्त की है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले 24 घंटे में कई जिलों में ओले के साथ बारिश के आसार बन रहे हैं। ओलावृष्टि की संभावना को देखते हुए किसानों को सतर्क रहने का निर्देश दिया गया है। साथ ही कहा गया है कि कुछ जिलों में हल्की बारिश भी हो सकती है। लखनऊ स्थित आंचलिक मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक गुरुवार से ही प्रदेश के कई जिलों में मौसम में बदलाव देखने को मिला है। कुछ जिलों में हल्की बारिश के साथ तेज हवाएं चल रही हैं, तो वहीं अगले 24 घंटों में कई जिलों में ओलावृष्टि के साथ ही बारिश का पूर्वानुमान है। जिन जिलों में ओले गिरने की संभावना है वो जिले हैं कुशीनगर, प्रयागराज, सोनभद्र, मिर्जापुर, वाराणसी, भदोही, बस्ती, सिद्धार्थनगर, गोंडा, बलरामपुर, श्रावस्ती, बहराइच, सीतापुर, बाराबंकी, शामली, मुजफ्फरनगर, सहारनपुर और बागपत। इसके अलावा मेरठ, गाजियाबाद, नोएडा, अलीगढ़, मथुरा, हाथरस, फिरोजाबाद, मैनपुरी, आगरा, बिजनौर, मुरादाबाद, बरेली, रामपुर और पीलीभीत में ओले के साथ बारिश की भी उम्मीद जताई गई है। इस दौरान बारिश के साथ ही 25 से 35 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ठंडी हवाएं भी चलेंगी। जिन जिलों में बारिश होने की संभावना है वो जिले हैं प्रयागराज, चित्रकूट, सोनभद्र, मिर्जापुर, भदोही, फतेहपुर, बांदा, वाराणसी, चंदौली, गोरखपुर, संत कबीरनगर, बस्ती, कुशीनगर, महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, गोंडा, श्रावस्ती, बहराइच, लखीमपुर खीरी, लखनऊ, सीतापुर, हरदोई, अयोध्या, उन्नाव, कानपुर, कानपुर देहात, उन्नाव, फतेहपुर, कन्नौज, फर्रुखाबाद और बाराबंकी। इन जिलों में गरज चमक के साथ हल्की से सामान्य बारिश हो सकती है। लखनऊ मौसम केंद्र की ओर से जारी किए गए अलर्ट के मुताबिक 20 मार्च तक लगातार उत्तर प्रदेश के सभी जिलों में कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश होने की संभावनाएं हैं।
बरेली तथा कानपुर शहर और इटावा में भी अच्छी बारिश की संभावना जताई गई है।
तो ये था लखनऊ व उत्तर प्रदेश के मौसम का हाल व जानकारी। वीडियो को लाइक व शेयर करना न भूलें ताकि सभी को इसकी जानकारी मिल सके। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय किसान।